दो तरीके के लोग होते हैं, राजनेती में तो खासतोर एकदम दिख जाता है, पूरी जिंदगी सत्ता के बीचे दोड़ते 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 सचाई को कभी एकसेप्ट नहीं करते हैं, ना अपनी सचाई एकसेप्ट करते हैं, ना किसी और किस सचाई एकसेप्ट करते है उनको सिर्फ एक चीज दिखती है कि किसी ना किसी तरह मेरे हातों में इंफ्लूइंस आ जाए सत्ता आ जाए बाकि सब छुड़ो और दूसरे तरीके के लोग होते हैं जो कहते हैं ये सचाई है इसको मैं एकसेप्ट कर रहा हूँ चाहे मुझे अच्छा लगे या बुरा लगे मगर मुझे जो दिख रहा है उस बात को मैं पूरी तरह एकसेप्ट कर रहा हूँ और अलग-अलग समाज में अलग-अलग जगे से ये लोग आए अमबिटकर जी महत्मा गांदी जी परियार बसवना बुद्धा ये अलग-अलग-अलग स्पेसिस से आये मगर इन सब ने ये बात एकसेप्ट की कि जो मैं देख रहा हूँ ये सच है और मैं इसको छोड़ने भी छोड़ूँगा नहीं हिंदुस्तान में बहुत सारी ऐसी मुवमेंट्स हुई मगर तीन हजार साल में सबसे सक्सेसफुल मुवमेंट ये है और इसमें आप कहते हो की ये समविधान अमबेटकर जी ने दिया और उसमें सचाई है अमबेटकर जी ने दिया गांधी जी ने दिया मगर ये एक सोच है ये अमबेटकर जी से पहले भी थी इसमें बुद्धा भी है इसमें बसवना जी भी है इसमें पेरियार है इसमें गांधी है और सिर्फ वो नहीं है बहुत सारे ऐसे भी लोग है जिनके नाम किसी ने सुने भी नहीं वो इसी चीज़ के लिए लड़े थे किसान थे, मजदूर थे, नाई थे, बढ़ा ही थे इसके लिए लड़े उनका नाम आज हम नहीं जानते मगर उनकी सोच इसमें है तो जो भी, मेरा कहना है जो भी हिंदूस्तान में अन्याय की सच्चाई को एकसेप्ट करता है उसकी सोच इसमें है और इसने करोणों लोगों के लिए दरवाजे खुले है और मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि जो हमारी expectation थी जो founding fathers की expectation थी जो महात्मा गांदी की expectation थी जवाला नहरु की expectation थी अन्बेटकर जी के expectation थी उससे कम लोगों को इस किताब का फायदा हुआ है तो success है मगर failure भी है overarching success नहीं है simple सी बात है इसको लोग कहते हैं कि ये rights का document है अधिकार का document है इससे हमें लोकतंतरिक अधिकार मिलता है सही मगर ये transfer of power का भी document है ये transfer ये transfer of assets का भी document है ये transfer of wealth का भी document है ये transfer of skills का भी document है